नमः संस्कृताय मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने चैनल etranal edusens classes पर एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ। आज हम शिवराजविजयम् का बीच का कुछ पैराग्राफ छूट गया था, मैंने भी ध्यान नहीं दिया और आप लोगों ने भी शायद ध्यान नहीं दिया, लेकिन मुझे खुशी इस बात की है कि कुछ स्टूडेंट हैं जो बहुत ही ध्यान से वीडियोस को देखते हैं। तो एक स्टूडेंट का कमेंट आया कि पिछली वीडियो में, यानी जो पार्ट वन था, उसमें पैराग्राफ 21 तक पढ़ाया गया था। उसके बाद हमने जो पार्ट टू का वीडियो अपलोड किया था उसमें पैराग्राफ 29 से पढ़ाया था, यानी 22 से लेके 28 तक का, अ, जो पैराग्राफ था वो मिस हो गया था। अ, मुझे भी ध्यान नहीं था, तो आज मैं उसको अपलोड कर दूँगी और इस वाली वीडियो को शिवराजविजयम् का पार्ट टू कर दूँगी और उसको पार्ट थ्री कर दूँगी। तो मुझे खुशी है कि, अ, उस स्टूडेंट का नाम भी मैं बताना चाहूँगी, कीर्ति गुप्ता स्टूडेंट हैं, वो शायद बहुत ही ध्यान से वीडियोस को देखती हैं, तो उन्होंने ही बताया कि मैम पैराग्राफ 22 से 28 तक मिसिंग है, तो आज हम उसी को देखेंगे। इस वीडियो में मैं भी, इस वीडियो में भी मैं, आ, आई बटन में पार्ट वन और पार्ट टू को भी डाल दूँगी, तो जो नए स्टूडेंट हैं उनको सारे वीडियो एक साथ मिल जाएँगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जहाँ से छूट गया था। बाईसवें पैराग्राफ से पढ़ाना है, तो चलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा। अथ स मुनि भगवन धैर्येण प्रसादेन प्रतापेन तेजसा वीर्येण विक्रमेण शांत्या श्रिया सौख्येन धर्मेण विद्यया च सममेव परलोकम सनाथितवती तत्र भवति वीर विक्रमादित्ये शनै शनै पारस्परिक विरोध विशिथिलीकृत स्नेह बंधनेषु राजसु भामिनी भ्रुभंग भूरि भाव प्रभाव पराभूत वै-, वैभवेषु भटेषु स्वार्थ चिंता संतान वीतानैक वीतानैक तानेष्वमात्यवर्गेषु प्रशंसा मात्र प्रियेषु प्रभुषु।
इंद्रसत्वं वरुण सत वरुणसत्वं कुबेरसत्वम इति वर्णना मात्र शक्तेषु बुधजनेषु कंचन गजनी स्थान निवासी मह महामदो यवन शसेन प्राविशद भारते वर्षे। इसके बाद उस मुनि ने कहना आरंभ किया, भगवन, धैर्य, हर्ष, प्रताप, तेज, शक्ति, पराक्रम, शांति, लक्ष्मी, मित्रता, धर्म विद्या के साथ ही पूज्य विक्रमादित्य के स्वर्ग चले जाने पर धीरे धीरे आपसी विरोध के कारण राजाओं में प्रेम बंधनों के शिथिल हो जाने पर योद्धाओं के कामिनियों के कटाक्षों एवं हाव भाव के प्रभाव से संपत्तियों के नष्ट हो जाने पर, मंत्रियों के एकमात्र स्वार्थ की चिंता में लीन हो जाने पर, नृपों के प्रशंसा मात्र में प्रेम रखने पर आप इंद्र हैं, आप वरुण हैं, आप कुबेर हैं। यहाँ आप देख सकते हैं हम कहाँ चल रहे हैं। आप इंद्र हैं, आप वरुण हैं, आप कुबेर हैं। इस प्रकार के वर्णनों में, इस प्रकार के वर्णनों में, प्रशंसात्मक उच्चारणों में विद्वत जनों के आसक्त हो जाने पर गजनी स्थान का रहने वाला कोई महा अहंकारी यवन सेना के साथ भारतवर्ष में प्रवेश किया। स च प्रजा विलुंठ्य मंदिराणि निपात्य प्रतिमा विभिद्य परशश परशशतान जनांश दासीकृत्य शतश उष्ट्रेषु रत्नान्यारोप्य स्वदेशम नैशीत। और उसने प्रजा को लूटकर, मंदिरों को ध्वंस करके, मूर्तियों को तोड़कर, सैकड़ों लोगों को गुलाम बनाकर, सैकड़ों ऊंटों पर रत्नों को रखकर अपने देश ले गया। ठीक है?
अगला पैराग्राफ देख लीजिए। एवं स ज्ञाता स्वादः पौनः पुण्येन द्वादश वारमागत्य भारतम लुलुंठत। इस प्रकार लूटने का स्वाद चख लेने वाला वह यवन शासक बार बार आकर भारतवर्ष को बारह बार लूटा। तस्मिन्नेव च स्वसम स्वसंरंभे एकदा गुर्जर देश चूड़ायितं सोमनाथ तीर्थमपि धूलिचकार। ने उन्हीं आक्रमणों में एक बार गुजरात देश के अलंकार स्वरूप सोमनाथ तीर्थ को भी धूलि में मिला दिया। आगे देखते हैं। अद्य तु ततीर्थस्य नामापि केनापि न स्मर्यते, परम तत्समये तु लोकोत्तरम तस्य वैभवमासीत्। आज तो उस सोमनाथ तीर्थ का नाम भी कोई स्मरण नहीं करता, परंतु उस समय उसका वैभव अलौकिक था। तत्र ही मर तत्र ही महा महारह वैदुर्य पद्मराग माणिक्य मुक्ताफलादि जटितानि कपाटानि स्तंभान गृहावग्रहणी भित्ति वलभी विटंकानि च निमर्थ्य। रत्न नीचयमादाय शतद्वय मणसुवर्ण श्रृंखलावलंबिनी चंच चंच चा चंच चकाचक्य चकितीकृतावलोचक लोचन नीचयाम महाघंटा प्रसह्य संगृह महादेव मूर्तावपि गदा मुद तुतुलत। अब इतने का भावार्थ देख लेते हैं। आज तो यहाँ से देखना है। आज तो उस सोमनाथ तीर्थ का नाम भी कोई स्मरण नहीं करता, परंतु उस समय उसका वैभव अलौकिक था।
निश्चित रूप से वहाँ, निश्चित रूप से वहाँ बहुमूल्य मूंगों, पद्म परागों, मणियों और मोतियों से जटित कपाटों, खंभों, देहलियों, दीवारों, छज्जों, कपोतों के दरबों को मथ कर रत्न समूह को लेकर 200 मन सोने की सीकड़ में लट, लटकने वाली 200 मन सी सोने की सीकड़ में लटकने वाली प्रकाशमान चकमकाहट से दर्शकों के नेत्रों को चकित कर देने वाली विशाल घंटा को बलात् ग्रहण करके महादेव की मूर्ति पर भी उसने, महादेव की मूर्ति पर भी उसने गदा उठाई। तो ये आप लोग देख लीजिए। अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। अथ वीर गृहीतमखिलं वित्तं पराजिता आर्यसेना बंदीकृता वयं संचितं मलं यशः इतोऽपि न शाम्यति ते क्रोध स्वेद स्वेदस्मा क्रोध स्वेदसमास्ताडय मारय छिद्धि भिद्धि पातय मज्जय खंडय करतय ज्वलय किंतु त्यजे माम किंचित करीम जडा महादेव प्रतिमाम। तत्पश्चात हे वीर, तुमने संपूर्ण धन ले लिया, आर्यों की सेना को पराजित कर दिया, हम सबको बंदी बना लिया, निर्मल यश एकत्रित कर लिया। इतने पर भी तुम्हारा क्रोध यदि शांत नहीं हो रहा तो हम सबको प्रताड़ित करो, मारो, विदीर्ण करो, काटो, डालो, पर्वत से नीचे फेंक दो, जल में डुबो दो, खंड खंड कर डालो, कतर डालो, जला डालो, किंतु आपका कुछ न बिगाड़ने वाली इस जड़ प्रतिमा को छोड़ दो। यद्देवं न स्वीकरोषि तद गृहाणास्मत्तो अन्यदपि सुवर्णकोटिद्वयं त्रायस्य त्रायस्व भगवन्मूर्तिं सप्राक्षी इति साम्रेडं कथयत्सु रुदत्सु पतत्सु विलुण्ठत्सु प्रणमत्सु च पूजक वर्गेषु। यदि इस प्रकार स्वीकार न हो, यहाँ से यदि इस प्रकार स्वीकार न हो तो हम लोगों से और अधिक दो करोड़ सोने की मुद्राएँ ले लो। रक्षा करो इस भगवान शिव की प्रतिमा का, स्पर्श करो, स्पर्श मत करो। इस प्रकार पुजारियों के बार बार कहने पर, रोने रोने पर, पैरों पर गिरने पर, ज़मीन पर लौटने और प्रणाम करने पर। नाहम मूर्ति विक्रीडामी किंतु भिनद्धि। मैं मूर्ति बेचता नहीं किंतु तोड़ता हूँ। इति संजर्य जनतायाः हाहाकार कलकलमाकर्णयन घोर गदया मूर्तिम त्रुत्रुटत। इस प्रकार गर्जन कर लोगों के हाहाकार की ध्वनि को सुनता हुआ भयंकर गदा से मूर्ति को तोड़ दिया। गदा गदापात समकालमेव चानेकाबुर्द पद्म मुद्रा मूल्यानि रत्नानि मूर्ति मध्यादुच्छलितानि परितो अवाकिर्यन्त। और गदा के प्रहार के साथ ही अनेक अरब पद्म मुद्राओं के मूल्य के रत्न मूर्ति के बीच से निकल गए और चारों तरफ़ बिखर गए। और वह चारों तरफ़ बिखर गए। स च दग्ध मुक्तानि रत्नानि मूर्ति खंड खंडानि च क्रमेलक पृष्ठेष्वारोप्य सिन्धून दमूर्तीय स्वकीयां विजयध्व विजयध्वजिनीं गजनीं नाम राजधानी प्राविशत। और वह मुहजला उन रत्नों और मूर्ति के टुकड़ों को ऊँट की पीठ पर लाद कर सिंधु नदी को पार करके अपनी विजय पताकाओं से युक्त गजनी राजधानी में प्रवेश किया। अगला पैराग्राफ। अथ काल क्रमेण सप्ताशीत्युत्तर सहस्रतमे दस सौ सतासी वैक्रमाब्दे वैक्रमाब्दे सशोकं सकष्टं च प्राणां व्यक्तवती महामदे प्राणास त्यक्तवती महामदे गोरदेशवासी कश्चित् शहाबुद्दीन नामा प्रथमं गजनी देशमाक्रम्य महामदकुलं धर्मराज लोकध्वन्यध्वनि धर्मराज लोकध्वन्यध्वनीनं विधाय सर्वाः प्रजाश्च पशुमारं मारयित्वा तद्रुधिराद्रा तद्रुधिरार्द्रमृदा गोरदेशे बहून् गृहान् निर्माय चतुरङ्गिण्या अनिकिन्या भारतवर्ष प्रविश्य शीतलशोणितानप्यशयन पञ्चादशदुत्तर द्वादशशतमिते अब्दे 1250 दिल्लीम दिल्लीम श्रवयां बभूव। दिल्ली म दिल्लीम अवश्याम बभूव। इसका भावार्थ देख लेते हैं। इसके बाद समय क्रम से विक्रम संवत दस सौ सतासी में शोक एवं कष्ट के साथ महमूद गजनवी के प्राण छोड़ देने पर गोर देश का रहने वाला कोई शहाबुद्दीन नाम का मुसलमान पहले गजनी देश पर आक्रमण करके महमूद गजनवी के वंश को धर्मराज के लोक के मार्ग का पथिक बनाकर सभी प्रजाओं को पशुओं के सदृश मारकर उनके रक्त से गीली मिट्टी से गोर देश में बहुत से घरों का निर्माण करके चतुरंगिणी सेना के साथ भारतवर्ष में प्रवेश करके ठंडे रक्त वाले, युद्ध न चाहने वाले भारतवासियों को भी तलवार से मारते हुए संवत 1250 में दिल्ली को घुड़सवार सेना से घेर लिया। अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। ततो दिल्लीश्वरम पृथ्वीराजम कान्यकुब्जेश्वरम जयचंद्रम च पारस्परिक विरोध ज्वरग्रस्त विस्मृत राजनीतिम भारतवर्ष दुर्भाग्य यमाण मा कल्याणायासुसेनो भावपि विशस्य वाराणसी पर्यंतम खंड खंड मंडल मकंटक मकीटकीटम महारत्नमिव महाराज्यमंगीचकार।
तत्पश्चात दिल्ली के नृप पृथ्वीराज एवं कान्यकुब्ज के सम्राट जयचंद को पारस्परिक विरोध रूपी ज्वर से पीड़ित राजनीति को न समझने वाले तथा भारत की आने वाली दुर्भाग्य को जानकर बिना परिश्रम के दोनों नृपों को मारकर वाराणसी तक निर्विघ्न तथा कीड़ों और मल से रहित निर्मल श्रेष्ठ रत्न के समान संपूर्ण जनपदों से युक्त महान राज्य को अपने अपने अधिकार में कर लिया। तेन तेन वाराणस्यामपि बहवो अस्थिगिरयः प्रचिता। उसने, उसके द्वारा वाराणसी में हड्डियों के बहुत से पर्वत बना दिए गए। रिंग तरंग भंगा गंगा अपि शोणित शोड़ा शोणीकृता परस्पर सह पर परसहस्त्राणि च देवमंदिराणि भूमिसात् कृतानि। चंचल लहरों वाली गंगा भी रुधिर से लाल करके शोण नदी लाल रंग जैसे बना दी गई। सहस्त्राधिक देवों के मंदिर धाराशाही कर दिए गए। स एव प्राधान्येन भारते यावन राज्या अंकुरा अरोपको अभूत। तस्यैव च कश्चित् क्रीतदासः कुतुबुद्दीन नामा प्रथम भारत सम्राटः संजातः। वही मुख्य रूप से भारतवर्ष में यवनों के राज्य का बीजारोपक हुआ। उसी का कोई खरीदा हुआ कुतुबुद्दीन नाम का दास भारतवर्ष का प्रथम सम्राट हुआ। अब अगला पैराग्राफ देखेंगे। तमारंभ्याद्यावधि राक्षसा एव राज्यमकार्षु। उसी कुतुबुद्दीन से लेकर आज तक राक्षसों ने ही शासन किया। दानवा एव च दीनान दीदलन। दानवों ने ही दीन भारतीयों को मारा। अभूत केवलम अकबर शाह नामा यद्यपि गूढ़ शत्रु भारतवर्षस्य तथापि शांति प्रियो विद्वत प्रियश्च। केवल अकबर नाम का बादशाह यद्यपि भारत का गुप्त शत्रु था, फिर भी वह शांति प्रिय एवं विद्वत जनों को सम्मान देने वाला था।
अस्यैव प्रपौत्रो मूर्तिं दिव कलियुगम गृहीत विग्रह इव चाधर्मः आलमगीरोपाधिधारी। आलमगीरोपाधिधारी अवरंगजीव संप्रति दिल्ली वल्लभताम कलंकयति। इसी अकबर का प्रपौत्र साक्षात कली काल के समान तथा शरीर धारण करने वाले अधर्म सदृश आलमगीर उपाधिधारी औरंगज़ेब इस समय दिल्ली के स्वामित्व को कलंकित कर रहा है। अस्यैव पताकाः केकयेषु मत्स्येषु मगधेषु अंगेषु बंगेषु कलं कलिंगेषु च दोधूयन्ते केवलं दक्षिणदेशे अधुना अप्यस्य परिपूर्णो नाधिकारः संवृतः। इसी के ध्वज कैकय, मत्स्य, मगध, अंग, वंग एवं कलिंग राज्यों में फहरा रहे हैं। केवल दक्षिण देश में अब भी इसका पूर्ण अधिकार नहीं हो पाया। अगला और आखिरी पैराग्राफ यही यहीं तक छूट गया था। इसके आगे का वीडियो अपलोड है चैनल पे, तो आप लोग सीक्वेंस में इसको पढ़ लीजिएगा। तो ये अब ला, लास्ट पैराग्राफ मैं बता दे रही हूँ, इसके बाद शिवराजविजयम् पूरा कंप्लीट हो जाएगा। चलिए, दक्षिण देशो ही पर्वत बहुलो अस्ति। दक्षिण प्रदेश निश्चित रूप से अधिक पर्वतों वाला है। अरण्यानि संकुलश्चास्तीति अरण्यादि अरण्यानि संकुलश्चास्तीति चीरोद्योगेनापि नायमशकन् महाराष्ट्र केसरिणो केसरिणो हस्तयितुम। और सघन जंगलों से भरा हुआ है, इस कारण चीर प्रयास से भी वह महाराष्ट्र केसरी को जीतने में समर्थ न हो सका। सांप्रत सांप्रतमस्यैवा आत्मीयो सांप्रतम अस्यैव वा आत्मीयो दक्षिणदेशशासकत्वेन शास्ति खान नामा प्रेष्यत इति श्रूयते।
अब अपने को दक्षिण देश के शासक के रूप में उसी के आत्मीय शाइस्ता खान को भेजा जा रहा है, ऐसा सुना जा रहा है। महाराष्ट्र देश रत्नम यवन शोणित पिपासा अकुल कृपाण वीरता सीमंतीति सीमंत सुंदर सांद्र सिंदूर दान देदीप्यमान देदीप्यमान दोर्दंडः मुकुट मणिर महाराष्ट्राणां भूषणं भटानां निर् निधि निधिर्नीतीनां कुलभवनं कौशलानां पारावारः परमोत्साहनां कश्चन प्रातः स्मरणीयः स्वधर्मा आग्रहग्रह ग्रहिलः। शिव इव धृतावतारः शिववीरश्वास्मिन् पुण्यनगरा पुण्यनगरा नेन्दीयस्यैव सिंहदुर्गे ससेनो निवसति। महाराष्ट्र देश के रत्न यवनों के रक्त को पीने की इच्छा से व्याकुल कृपाण वाले वीरता रूपी कामिनी की मांग में सुंदर और गाढ़ा सिंदूर दान करने से दैदीप्यमान भुजाओं वाले महाराष्ट्र के मुकुटमणि वीरों के अलंकार, नीतियों के निधि, निपुणताओं के आश्रय, परम उत्साहों के सागर, प्रातः स्मरणीय प्रातः स्मरणीय, अपने धर्म को अपने धर्म को पालन करने में दृढ़। अवतार लेने वाले शिव के समान कोई शिवाजी पूना नगर के निकट ही सिंह दुर्ग में सेना के साथ निवास कर रहे हैं। आगे देखते हैं। विजयपुराधीश्वरेण सांप्रतमस्य प्रवृद्धम वैरम। विजयपुर यानी बीजापुर के राजा से इस समय उनका बैर बढ़ा हुआ है। कार्यम वा साधयेयम देहम वा पातयेयम। ये पूछता है कि ये किसकी प्रतिज्ञा है। इसका अर्थ है या तो कार्य पूरा होगा या शरीर का नाश होगा। तो ये आपको याद रखना है, ये वीर शिवाजी की प्रतिज्ञा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। कार्यम वा साधेयम देहम वा पातयेयम।
या तो कार्य पूरा होगा या शरीर का नाश होगा। आगे। इत्यस्य सारगर्भा महती प्रतिज्ञा। ऐसी इनकी सारगर्भित बहुत बड़ी प्रतिज्ञा है। सतीनाम सताम त्रैवर्णिकस्य आर्यकुलस्य धर्मस्य भारतवर्षस्य च आशा संतान वीतानस्यायमेवा आश्रयः। साध्वी स्त्रियों, सत्पुरुषों, द्विजों, आर्यों, धर्म और भारतवर्ष की आशाओं के विस्तार के यही आश्रय हैं। इयमेव वर्तमाना दशा भारतवर्षस्य। भारतवर्ष की यही आज की दशा है। किमधिकम विनिवेदयामो योग बलावगत शकल गोप्यतम वृतांतेषु योगिराजेषु इति कथयित्वा वीरराम। योग शक्ति से अतिशय गोपनीय संपूर्ण वृतांतों को जानने वाले योगीराज से अधिक क्या कहूँ, यह कहकर ब्रह्मचारी के गुरु चुप हो गए। तो 28 तक छूट गया था 22 से लेकर 28 तक तो उसको भी मैंने आज बता दिया। तो आप लोग देख लीजिएगा, जो लोग पार्ट वन, पार्ट टू देख लिए हैं, थोड़ा आप भी ध्यान से देखिएगा कि बीच के कुछ पैराग्राफ छूट गए थे, उनको भी आज मैंने कंप्लीट करा दिया। मैं इसके आई बटन में उन दोनों वीडियो के भी लिंक दे दूँगी और इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इसका पार्ट वन और जो पार्ट टू जिसको आप पार्ट थ्री कहेंगे उसको भी उसमें उसका लिंक दे दूँगी। तो आप लोग पूरा शिवराज विजयम देख लीजिए। मैं जल्द ही एक नए ग्रंथ के साथ उपस्थित होंगी। तब तक के लिए नमः संस्कृताय, धन्यवाद।